Hey guys, I am Kirti Sharma and welcome to Health Maange More. आज की रेसिपी है बहुत ही कलरफुल, न्यूट्रिशियस और हेल्दी sprouted moong salad की, जो vitamins, minerals और fibre से भरपूर है और weight loss में भी हेल्प करता है। तो एक बाउल में हम एक कप साबुत हरे मूंग लेते हैं और इन्हें पहले पानी से धो लेते हैं और उसके बाद हम इसमें sprouts निकालेंगे। तो हम जानते हैं फ्रेंड्स कि sprouts जो है वो दालों की न्यूट्रिशियस वैल्यू को और ज़्यादा बढ़ा देते हैं। तो हरे मूंग को पानी से धोने के बाद इसमें हम दुगना पानी डालेंगे। जैसे एक कप मूंग है तो दो से तीन कप इसमें पानी डाल के और इसे ढक के आठ से बारह घंटे के लिए रख देते हैं। और आठ से बारह घंटे के बाद अब इसका हम एक्स्ट्रा पानी निकाल लेंगे और उसके बाद इन्हें ढक कर हम इनमें अंकुरण लाने के लिए रखेंगे। तो इस तरह से हम हरे मूंग के साथ साथ और भी साबुत दालें जैसे कि मोठ, काला चना रख सकते हैं। तो इस पर हमने गीला कपड़ा ढक दिया है और गीले कपड़े को पानी से धो के निचोड़ लिया था। कॉटन का एक कपड़ा लिया है और इसे अब ढककर अंधेरे स्थान पर रख देंगे ताकि इसमें अंकुरण निकल आए। इसी तरह से मैंने काले चने को भी धोकर, भिगोकर और छन्नी पे रखा था। तो 12 घंटे के बाद एक काले चने में भी छोटे-छोटे sprouts निकल आए हैं। नीचे इस तरह से छलनी पे रखने का ये फ़ायदा है कि नीचे से हवा भी लगती रहती है तो sprouts में कोई स्मेल नहीं आती। और इस तरह से गीला कपड़े से ढक देते हैं और जब ये कपड़ा सूखता है यदि तो बीच-बीच में पानी छिड़कते रहते हैं। अब हम मूंग को चेक करते हैं 12 घंटे के बाद। मूंग में देखिए कितने अच्छे sprouts निकल आए हैं और एकदम सूखे sprouts निकलते, ना इनमें कोई स्मेल आती है क्योंकि नीचे से हवा लगती रहती है। तो छन्नी पे रखें आप जब भी sprouts आपको बनाना है तो आपके sprouts कभी भी ख़राब नहीं होंगे। अब हम sprouts में हल्का सा स्टीम लगाएंगे। तो एक प्रेशर कुकर लेते हैं और उसमें हम डेढ़ कप मूंग लेते हैं जिनमें sprouts निकाल लेते हैं हमने। और उसके बाद इसमें हमने यहाँ डाले हैं आधा कप स्वीट कॉर्न और हाफ कप लिया है मैंने पानी, हाफ टी स्पून या स्वादानुसार नमक, और नमक को इसमें मिक्स कर देते हैं और उसके बाद कुकर की लिड बंद कर देंगे और इसे हल्का सा स्टीम कर लेंगे। कुकर में हमें सीटी नहीं लेना है, केवल तीन चार मिनट इसे थोड़ा सा स्टीम करना है कि हमारे sprout थोड़े से नरम हो जाएं। आप चाहें तो इसका कच्चा ही salad बना सकते हैं विदाउट स्टीम, बिना स्टीम किए भी, लेकिन हल्का सा हम स्टीम कर लेते हैं तो ये पचने में भी आसान हो जाते हैं और चबाना भी इन्हें आसान होता है। तो एक बड़ा कप मैंने ये स्प्राउटेड बॉइल्ड जो हल्के से स्टीम के हुए थे मूंग, चना और कॉर्न लिए हैं। एक कप लिया है बारीक कटा हुआ खीरा, खीरे को मैंने छिलके सहित काट लिया था। वन फोर्थ कप लिए हैं मूंगफली के सिके हुए दाने, क्रंच इससे अच्छा आता है। एक टमाटर लिया है जिसे बारीक काट लिया था और एक प्याज लिया है बारीक कटा हुआ।
थोड़े से पनीर के टुकड़े थे मेरे पास, वो इसमें ऐड कर रही हूँ। और यदि हल्का सा मीठा आपको पसंद है तो वन फोर्थ कप अनार के दाने हम इसमें ऐड कर सकते हैं। हाफ चुकंदर को बारीक काट के डाला है। नमक लिया है, काला नमक वन फोर्थ टी स्पून, काली मिर्च पिसी हुई वन फोर्थ टी स्पून, आधा चम्मच भुना पिसा हुआ जीरा और वन फोर्थ टी स्पून ही लिया है चाट मसाला, क्योंकि थोड़ा नमक हमने बॉईल करते समय भी डाल दिया था। एक हरी मिर्च बारीक कटी हुई और आधे से एक नींबू का रस हम इसमें यहाँ ऐड कर सकते हैं। तो आपके पास जो भी सीजनल वेजिटेबल्स हैं, जैसे गाजर है, पत्ता गोभी है, और आप अपने स्वाद के अनुसार उन्हें भी कम या ज़्यादा मात्रा में इसमें ऐड कर सकते हैं। और ये बहुत ही टेस्टी कलरफुल सलाद हमारा बन गया है, जिसे आप लंच में, breakfast में या डिनर में कभी भी खा सकते हैं। बहुत ही न्यूट्रिशियस है, fibre इसमें बहुत ज़्यादा है, इसलिए आपका पेट बहुत देर तक भरा हुआ रहता है, तो ये वेट लॉस में भी हेल्प करता है। तो फ्रेंड्स, ये रेसिपी यदि पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Eat healthy, stay safe, bye bye.